तो लॉकडाउन चला है और साथ में बच्चों के लिए होमवर्क भी चला है। आज मेरे ग्रुप पे, मेरे क्लास के ग्रुप में एक वीडियो आती है।
refraction के ऊपर।
उसमें मैम बताते हैं हमें कि कैसे जब एक ray of light glass slab से गुजरती है, तब वो कैसे बेंड होती है। अब इसी चीज़ को refraction कहते हैं, बेंडिंग ऑफ़ लाइट को, सिंपल सी बात है। पर आखिर में ये जो रे है, ये बेंड हो क्यों रही है? मतलब हो क्या रहा है?
माइक्रोस्कोपिक लेवल पे।
मतलब ठीक है, सिंपल सी बात है कि वो बेंड हो रही है, इसको refraction बोलते हैं। और ठीक है, एक रे ऑफ़ लाइट एक ग्लास स्लैब से गुजरती है, वो बेंड होती है, पर बेंड क्यों हो रही है, इसके बारे में आज मैंने सर्च किया और फ़र्स्ट वीडियो मैंने लगाई, बाकी से मेरे को कोई लेना देना नहीं है। एक अंग्रेज क्वांटम PHYSICS के बारे में पढ़ाता था। टेंथ क्लास के बच्चे के लिए क्वांटम मैकेनिक्स तुम दे दोगे तो क्या होगा, तुम सोच सकते हो। मतलब
उसने क्या क्या उसने बताया हाइगन्स प्रिंसिपल सोल्जर्स चल रहे हैं कुछ और वो जब भी मड में आते हैं तो एक के ऊपर दूसरा गिर जाता है।
ऐसी लाइट का भी है चक्कर, पर लास्ट में उसने बता ही दिया
मैक्सवेल की इक्वेशन के ऊपर बेस्ड है।
और लाइट को हम वेव की तरह लेते हैं। पर सच्ची में यार, मतलब क्या है, अगर तुम्हें पता है तो प्लीज़ बताओ, क्योंकि मुझे बिल्कुल पता नहीं चल रहा कि आखिर ये लाइट जो है बेंड क्यों हो रही है, मतलब लाइट बेंड क्यों हो रही है जब भी वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाए।
अपनी।
वैसे तो मैं तुम्हारे डाउट क्लियर करना चाहता हूँ, पर मेरे डाउट ही खुद क्लियर नहीं होते, पर मैं कोशिश करूँगा। और मिलते हैं अगले वीडियो पे। अगर तुम्हें इस बारे में बिल्कुल भी पता है तो प्लीज़ मुझे बताओ। आ रही है।